असलाम अलेकुम आज हम बात करेंगे मजमून मराठी की जो के जमात दूसरी सबक से लिया गया है तो बच्चों मराठी सबक आज हम पढ़ना सेखेंगे सबक का नाम है खेड़ खेड़ लिया इसमें बहुत सारे ऐसे खेल हैं जो हम दिन भर में खेलते हैं बहुत सारी ऐसे हरकात हैं जो हम दिन भर में करते हैं जो इसको हम तस्वीरों के जरिये पढ़ेंगे इस सुबक के learning outcome में हमने देखा कि बच्चे किरियाओं का हरकतों का नाम मराठी में बोलना सिखेंगे एक तो ये चीज दूसरा खेलों के प्रती उनकी respect और उनकी एहिमेत बढ़ेगी और उसी के साथ साथ डोमेन में हमने लिया है कि भाशा का विकास होगा जिस तरीके से मराठी हमें बोलना चाहिए और मराठी हम पढ़ रहे हैं तो मराठी में भी इन किरियाओं के नाम हमें आना चाहिए इसी के साथ दौजार बीस नई तालिमी पॉलिसी के तहत है जिसके जरीए बच्चों में ना सिर्फ इल्मी तरक्की होना है बलके जहनी तरक्की, जजबाती तरक्की, सकाफती तरक्की और जमालियती तरक्की होना भी लाजमी है तो इस सबक के जरीए बच्चों की जहनी तरक्की, इलमी तरक्की होगी और सकाफती तरक्की भी होगी तो चलिए हम शुरू करते हैं सबक खेड़ खेड़ुया